सभी छात्रों का स्वागत है। तो छात्रों, आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं ऑल इंडिया में होने वाले PM yashasvi scholarship exam के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, ये जो है आपकी एनटीए, ये वाइब्रेंट इंडिया हेतु PM young achievers scholarship award yojana OBC और अन्य के लिए PM yashasvi yojana प्रवेश परीक्षा 2023 के बारे में चर्चा करने वाले हैं। छात्रों, अभी अभी आपकी क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवेंथ में जो स्टूडेंट पढ़ रहे हैं, यानी सत्र 2023 और सत्र 2024 में अभी जो प्रेजेंट में बच्चे कक्षा नौवीं में हैं और कक्षा ग्यारहवीं में हैं, उन्हें एक स्कॉलरशिप एग्ज़ाम देना है, है ना। एक स्कॉलरशिप एग्ज़ाम निकला है उनके लिए जो कि बिल्कुल ही लो कॉस्ट है, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई इसमें कॉस्ट नहीं है, बस आपको एग्ज़ाम देना है और उस एग्ज़ाम में यदि आप आ, पास होते हो तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगी पचहत्तर हज़ार नाइन्थ के स्टूडेंट को और एक लाख पच्चीस हज़ार एलेवेंथ के स्टूडेंट को, है ना। तो देखते हैं क्या कैसा है इस योजना के बारे में, सारी डिटेल आपको देते हैं, करते हैं स्टार्ट। यहाँ पर आप देख सकते हो कि young achievers scholarship award scheme for vibrant India, ये आपका यशस्वी का फुल फॉर्म है, जो कि अभी आपकी स्कॉलरशिप योजना चालू है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। यहाँ पर महत्वपूर्ण इसकी सूचना देख सकते हो। तो आवेदन पत्र जो ऑनलाइन जमा कर सकते हो, मतलब इसकी ऑनलाइन आवेदन पत्र करने की लास्ट डेट जो है वो है आपकी दस आठ दो हज़ार तेईस, यानी कि दस जुलाई दो हज़ार तेईस, तीन चार दिन ही बचे हैं और आपका ये ऑफलाइन नहीं होगा, केवल केवल ऑनलाइन ही आपका आवेदन होगा। इसके बाद देख सकते हो आ, आवेदन पत्र सफलतापूर्वक जन जमा करने के अंतिम तिथि क्या है, दस जुलाई है आपका। और फिर आवेदन पत्र से मैं पहले से भरे गए विवरण का ऑनलाइन सुधार, यानी कुछ गलत भर दिए सुधार करना चाहते हो तो सोलह तारीख उसकी लास्ट डेट रहेगी। अब यहाँ पर देख सकते हो परीक्षा शुल्क क्या रहेगी इसमें, तो आपकी इस योजना में स्कॉलरशिप योजना में कोई भी परीक्षा शुल्क नहीं रहेगी। इसके बाद आप देख सकते हो कि एनटीए के वेबसाइट पर प्रवेश पत्र का प्रदर्शन, तो एनटीए वेबसाइट के माध्यम से बाद में घोषणा की जाएगी। पहले फॉर्म जब भर जाएंगे सोलह तारीख तक सुधार हो जाएगा, तो समझ लो एक हफ्ते बाद सोलह छब्बीस या फिर अगले महीने की एक दो तारीख तक आपका एडमिट कार्ड भी आ जाएगा। परीक्षा की तिथि की बात करें तो छात्रों स्कॉलरशिप एग्ज़ाम जो है उनतीस सितंबर को होगा 2023 में। किस प्रकार होगा, तो आपको सेंटर मिलेगा, पेपर पेन मोड रहेगा, है ना। आपको ओ एम आर सीट मिलेगी, उसे फिल करना होगा, है ना। एम सी क्यू क्वेश्चन रहेंगे, मतलब आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, किसी एक में ऑप्शन में आपको टिक करना होगा, गोला करना होगा ओ एम आर सीट में। परीक्षा के लिए टाइम छात्रों आपको ढाई घंटे मिलेंगे, एक सौ पचास मिनट मिलेंगे। प्रश्न पत्र का माध्यम यदि आप हिंदी मीडियम से हो तो हिंदी मीडियम में होगा, इंग्लिश मीडियम में हो तो आपको इंग्लिश मीडियम में मिलेगा। परीक्षा के समय की बात करें तो परीक्षा का समय आपको कब बताया जाएगा, परीक्षा के एडमिट कार्ड में, सुबह से सुबह ही होगा आपके दस साढ़े दस के करीब। इसके बाद देख सकते हो परीक्षा केंद्र, परीक्षा केंद्र भी आपको बता दिया जाएगा आपके एडमिट कार्ड में। ये आपकी महत्वपूर्ण सूचनाएँ थीं, ठीक है। अभी हम आगे कुछ और सूचनाएँ देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी इम्पोर्टेंट जो सूचनाएँ हैं, इसका आपका अगला विवरण। सो, यहाँ पर सामान्य निर्देश निर्देश देख सकते हो आप, जनरल इंस्ट्रक्शन। ये आपके लिए कुछ इस प्रकार से हैं कि यशस्वी योजना के तहत छात्रवृत्ति प्रदान करने के लिए योग्य अभ्यर्थियों के चयन के लिए एक परीक्षा है, है ना। तो उसके लिए Eligibility क्राइटेरिया क्या है, क्या क्या उसमें होना चाहिए। तो पहला तो यही है कि इस योजना के लिए निर्धारित उत्कृष्ट स्कूलों की कक्षा नौ और ग्यारह में पढ़ने वाले ओबीसी, ईबीसी और डीएनटी छात्रों को छात्रवृत्ति प्रदान करने के लिए किया जाएगा। मतलब वे बच्चे, मतलब कुछ ऐसे बच्चे या कुछ ऐसे स्कूल, सभी स्कूल के बच्चे एग्ज़ाम नहीं दे सकते हैं। यहाँ पर कुछ स्कूल सेलेक्ट किए गए हैं जिनके आ, उस स्कूल में पढ़ने वाले विद्यार्थी ही, जो कि कौन सी कास्ट में होंगे, या तो ओबीसी या तो ईबीसी या तो डीएनटी, इन तीनों कास्ट में से होंगे जब भी वो एग्ज़ाम दे पाएंगे, है ना। तो आप ऑनलाइन चेक कर सकते हो कि आपके स्कूल का नाम है या नहीं। नाम नहीं है तो आप अपने स्कूल से पता कर सकते हो कि आप फॉर्म भर सकते हो या नहीं भर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हो कि केवल इस योजना में वाई योजना यानी कि yashasvi Yojana, केवल वाई टी दो हज़ार तेईस में उपस्थित होना या उसमें अर्हता प्राप्त करने से अभ्यर्थी को छात्रवृत्ति प्रदान करने का कोई अधिकार नहीं मिल जाता। यानी कि मान लो आप केवल केवल उपस्थित हो रहे हो तो छात्रवृत्ति नहीं मिलेगी, आपको अच्छे नंबर ला के उसे पास भी करना होगा। फिर छात्रवृत्ति का चयन और पुरस्कार पात्रता, मानदंड पात्रता, मेरिट सूची में रैंक, मूल दस्तावेजों का सत्यापन और ऐसे मानदंडों को पूरा करने के अधीन है जो योजना के तहत संबंधित सरकार द्वारा निर्धारित किए जा जाते हैं। मतलब आपको स्कॉलरशिप जब भी मिलेगी जब आप मेरिट लिस्ट में आओगे, है ना, आपके पास सभी दस्तावेज होंगे जैसे जाति प्रमाण पत्र और बाकी जो लगेंगे आपको वो सब दस्तावेज आपके होने हो चाहिए। आपके पास टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए यदि आप इलेवेंथ में हो, और नाइन्थ में हो तो आपके पास एट्थ की मार्कशीट होनी चाहिए, जब भी आपको इस स्कॉलरशिप का फ़ायदा मिलेगा। इसके अच्छा तो आप देख सकते हो कि झूठी और मनगढ़ंत जानकारी प्रस्तुत करने वाले अभ्यर्थियों के आवेदन खारिज कर दिए जाएंगे और ऐसे अभ्यर्थियों को एनटीए द्वारा आयोजित परीक्षा में उपस्थित होने से भी वंचित कर दिया जाएगा। एनटीए के पास किसी भी अभ्यर्थी को अनजाने में दी गई अनुमति यदि कोई हो वापस लेने का अधिकार सुरक्षित है, है ना, जो कि वाई टी दो हज़ार तेईस में उपस्थित होने के लिए पात्र नहीं है, भले ही प्रवेश पत्र द्वारा एनटीए द्वारा जारी किया गया हो। मतलब यदि कभी एनटीए को लगता है कि आपने गलत डिटेल डाली है और वो चेक करता है तो वो आपको हटा सकता है एग्ज़ाम देने से, है ना। आखिर देख सकते हो इसके बाद आपको कि पात्रता के निर्धारण, परीक्षा के संचालन, अभ्यर्थियों के पंजीकरण, उसमें मौजूद जानकारी के संबंध में किसी भी निर्देश, शर्तों, नियमों, मानदंडों की व्याख्या में किसी भी अस्पष्टता के मामले में एनटीए।
जैसे कि व्याख्या अंतिम और बाध्यकारी होगा। तो यही आपकी हैं कि आप मतलब नाइन्थ और एलेवेंथ होने चाहिए, आप O B C, E B C या डी एन टी कास्ट में होने चाहिए, है ना। स्कूल का नाम आपके होने चाहिए और नाइन्थ एलेवेंथ में आप होने चाहिए। परीक्षा की पद्धति आपको पता है, ओ एम आर सीट में होगी। परीक्षा का आयोजन में हम बताएं किस प्रकार से प्रश्न रहेंगे, तो प्रश्न रहेंगे आपके गणित के प्रश्न रहेंगे तीस, ठीक है, विज्ञान के प्रश्न रहेंगे पच्चीस, सामाजिक विज्ञान के पच्चीस और अभिज्ञता ज्ञान यानी नॉर्मल जो रीजनिंग के क्वेश्चन होते हैं वो रहेंगे बीस, है ना। प्रत्येक सही उत्तर के लिए आपको एक अंक मिलेगा, तो ऐसे में आपके कितने सौ क्वेश्चन के लिए आपको सौ अंक मिलेंगे। प्रश्नों के प्रकार चार चार विकल्प मिलेंगे, है ना, केवल एक सही उत्तर रहेगा, कोई नकारात्मक अंकन नहीं होगा, है ना, कोई माइनस मार्किंग नहीं है। यदि आप गलत ऑप्शन टिक करते हो तो आपके नंबर नहीं कटेंगे, ठीक है। टाइम आप देख सकते हो ढाई घंटे रहेगा। परीक्षा की तिथि बाकी सब आप यहाँ पर से देख सकते हो, है ना। केंद्र में आपको पचास तीस मिनट पहले पहुँचना होगा पेपर की अवधि से, जो कि आपको टाइम किसमें मिलेगा, एडमिट कार्ड में। आर्यक अंक क्या है, एक अभ्यर्थी को लिखित परीक्षा में न्यूनतम पैंतीस प्रतिशत अंक अर्जित करने पर ही परीक्षा में उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा, है ना। मतलब बहुत ज़्यादा अंक नहीं लाने हैं आपको। यदि आपको एग्ज़ाम को पास करना है तो आपको ओनली ऑन थर्टी फाइव परसेंट अंक ही लाने हैं, पैंतीस प्रतिशत अंक ही लाने हैं पास करने के लिए। फिर प्रश्न पत्र का माध्यम, तो आप हिंदी चाहो तो हिंदी रख सकते हो, अंग्रेजी चाहो तो अंग्रेजी रख सकते हो, है ना। इसके बाद है परीक्षा का पाठ्यक्रम, तो आपका परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या है, कक्षा नौवीं में प्रवेश के लिए कक्षा आठवीं के एन सी ई आर टी का पाठ्यक्रम, और यदि आप ग्यारहवीं में हो तो दसवीं के एन सी ई आर टी का पाठ्यक्रम रहेगा, है ना। परीक्षा हेतु शहर जिला का प्रस्तावित सूची, तो इसे आप एन टी के वेबसाइट में भी चेक कर सकते हो। कैसे चेक करना है आपके स्कूल का नाम आपको लास्ट में बता देंगे। इसके बाद हम देख लेते हैं साथियों आपके इसके बाद क्या आपको ज़रूरी है, तो परीक्षा में बैठने के लिए आवश्यक पात्रता एक बार देख लो, भारत के नागरिक होना चाहिए आप, है ना। बस पूरे ऑल इंडिया ओवर इंडिया में किसी भी स्टेट से हो, किसी भी गाँव से हो चलेगा। ओ बी सी हो, ई बी सी हो, डी एन टी हो, उन्हें निर्धारित टॉप क्लास स्कूल में अध्ययनरत होना चाहिए। ऐसे विद्यालयों की सूची वेबसाइट पर यहाँ पर इस वेबसाइट पर उपलब्ध है, जिसे आप देख सकते हो, देख सकोगे इस वेबसाइट पर जाके। इसकी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन पे, तो वहाँ पर से आप सिंपली जाके चेक कर सकते हो। जैसे जैसे आप इस गूगल में सर्च करोगे Y D dot N T A dot A C dot in, है ना, तो एक वेबसाइट खुलेगी। इसके ऑफिशियल वेबसाइट में क्लिक करोगे तो आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा स्कूल का नाम चेक करने के लिए, बड़ा हम चेक करके दिखा भी देंगे। इसके बाद आपकी जो नेक्स्ट प्रायोरिटी है वो आपकी यह है कि आपके आप जो वार्षिक आय है वो ढाई लाख से कम होनी चाहिए। फिर आप देख सकते हो कि आपकी डेट ऑफ बर्थ जो है नाइन्थ वालों की एक चार से लेके एक चार हज़ार सात से बीच से लेके इकतीस तीन दो हज़ार ग्यारह के बीच होनी चाहिए। और इलेवेंथ वाले स्टूडेंट की जो एज है वो एक चार दो हज़ार पाँच से इकतीस तीन दो हज़ार नौ के बीच होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि लड़का लड़कियों के लिए यह सेम रहेगी। तो इस प्रकार से आपकी ये क्या है, आपकी इस प्रकार से रहेंगी आपके, मतलब यदि आप भरना चाहते हो तो फॉर्म, है ना। तो छात्रों ये सब आपके ज़रूरी कुछ बातें थी जिन्हें आपको जानना ज़रूरी है यदि आप एग्ज़ाम देना चाहते हो तो।
तो अभी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, जिसमें आपको हम बताएंगे कि आपको फॉर्म कैसे भरना है, है ना, बाकी चीज़ें कैसे करनी है। बाकी तो आप देखना चाहते हो कि आपको या स्कूल का नाम कैसे चेक करना है, कि आपके स्कूल का नाम है ना, कैसे आपको चेक कर सकते हो कि आपके स्कूल का नाम है या नहीं। तो या तो आप नियर बाई ऑनलाइन जाओगे तो उससे फॉर्म भरवा सकते हो, या फिर खुद चाहो तो खुद भी फॉर्म भर सकते हो, क्योंकि निःशुल्क है फॉर्म, है ना। और यदि आपको स्कूल का नाम चेक करना है तो आपको सिंपली ये करना है, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट में चले जाना है। इस वेबसाइट में इसकी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन पे, आप गूगल में सर्च भी कर सकते हो। जैसे आप इस साइट में जाओगे, ओके, इस साइट में जाने के बाद आपको क्या करना है, आ, यहाँ पर आप देखते चलिए। इस वेबसाइट के खोलने के बाद आप नीचे नीचे आएंगे। जैसे आप नीचे आएंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हो, आ, ये मिलेगा आपको click here to know about your school. इसमें जैसे आपको क्लिक करना है, देन आपको यहाँ पर अपने स्कूल का नाम देखो, क्लास सेलेक्ट करनी है, जैसे आप किसी भी क्लास में हो, स्टेट सेलेक्ट करना है आप किसी भी स्टेट में हो, ओके। देन आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करोगे आप और आपका जो है वो जितने भी आपके क्या कहते हैं स्कूल हैं उनके नाम से हो जाएंगे, आप नाम लिख के सर्च भी कर सकते हो, है ना। तो इस प्रकार आप चेक कर सकते हो। और यहीं पर से आप चाहो तो इसी वेबसाइट पे यहाँ पर से अप्लाई फॉर रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए धन्यवाद।